नमस्कार, मैं हूं indu ahuja. कल गणेश चतुर्थी के उपाय में मैंने एक घास का उपाय बताया था, तो आज मैं आपको वो करके दिखा रही हूँ क्योंकि बहुत लोगों को क्लियर नहीं था। देखिए, मैं ये गमले में घास निकली है, इसको आपस में एक दूसरे के साथ इस तरीके से बांध देना है, आपको उसको उखाड़ना नहीं है। अगर आपके गमले में घास नहीं है तो आप अपने घर के गार्डन में या घर के बाहर जाके कहीं पे भी इस तरह से आपको बांधना है। हर इच्छा के लिए आपको इस तरीके से दो दो का सेट करना है, यानी कि आपने यहाँ पे गांठ बांध दी, फिर दूसरी इच्छा के लिए आप दूसरी जगह पे बांध देंगे। जो नए दर्शक हैं वो मेरा कल का एपिसोड जाके देख सकते हैं, वो है गणेश चतुर्थी पे करे ये खास उपाय। और ये दो उपाय मैंने उसमें बताए थे, जिसमें कि एक अभी मैं सामने डेमोन्स्ट्रेशन करके दिखा रही हूँ ताकि वो कन्फ्यूजन क्लियर हो जाए कि किस तरीके से ये घास का उपाय करना है। ये ज़रूर से कीजिएगा, एक बार करके तो देखिए, इसका रिजल्ट आपको बहुत ही जल्द और अच्छा और पॉजिटिव आएगा। So I wish you all the best, God bless you, take care, bye.